मत्रा में संभागी परिवहन विभाग की लापरवाही की चलती ट्रैक्टर दुआरा कुछले जाने के कारण 12 वर्षी बच्चे की मोथ हो गई सुचना के बाद पुलिस ने मोके पर पहुंचकर मामले की जांचकर कारेवाही शुरू करती आपको बता दे कि कई बार शिकायत करने के बावजूद भी इटो से भरी ट्रैक्टर पर कारेवाही नहीं हो पा रही है ऐसा लगता है कि प्रिषासन के संरक्षिन में चल रहे हैं इटो से भरे ट्रैक्टर ट्रोली दरसर यह घटना है थाना नोजील के मीरपूर की जहां अक्सर देखा जाता है कि ट्रेक्टर और ट्रोली इट भर कर ले जाते हैं जबकि ट्रेक्टर किसानों के कारिये के लिए परियोग में लाना चाहिए मगर यहां अक्सर इट ले जाने के लिए ट्रैक्टर का ही उप्योग किया जा रहा है क्योंकि संभागी परिवेन विभाग इस ओर कोई ध्यान नहीं दे रहा है और ना ही शिकायतों के बाद कोई कारेवाही की जाती है जबकि पुलिस थाना भी रास्ते में पढ़ने के बावजूद भी किसी भी पुलिस कर्मी का ध्यान इस ओर नहीं जाता है जिससे यह घटनाय लगातार बट्टी ही जा रही है आज इसी लापरवाही के चलते इटों से भरे ट्रेक्टर से मीरपूर के ही 12 वर्षिये आकाश के नीचे आजाने से उसकी दर्दनाक मोध हो गई इस घटना को लेकर लोगों में काफी रोश्पन अप रहा है गावालों का कहना है कि कई बार भट्टा मालकों के साथ भी बात चित हुई और यही कहते हैं कि बस दो-चार दिन बात बंद कर दिये जाएंगे मगर ऐसा अभी तक नहीं हुआ अब देखना यह होगा कि विभाग इस घटना से कब तक हरकत में आता है और इन लोगों पर क्या कारेवाही करता है मत्रा से समधाता जाहिद सेयद के रिपोर्ट अब उपर है करक्टेक्टर डड़का के लड़का का अब क्या गार बाइ के जाहिए कारवाई तक गई के समारण ओगो एफ इरउ भगी कारवाई तक गई JBD Banquets लाए है Incredible Marriage Palace Raj Gharana And the Finest Banquet Hall Jyothi Garden World Class Catering Centurally Air Condition Lush Green Lawns State of the Art Lightning A perfect venue for wedding, launching and parties Raj Gharana and Jyoti Garden A JBD Banquets Enterprise